Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपका Gk world में। करंट अफेयर की सीरीज़ में हम लोग आज टॉपिक लेके आए हुए हैं ब्रिक्स। ब्रिक्स 2024 की समिट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हो रही है रूस में। ठीक है, तो आज इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये टॉपिक जो भी आने वाले एग्जाम है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा। इस एक पूरे वीडियो में आप ब्रिक्स के बारे में पूरा जानेंगे कि क्या क्या पहले हुआ था, क्या इस बार की समिट में हुआ है। तो देखते हैं हम लोग, स्टार्ट करते हैं। ब्रिक्स। ब्रिक्स जो होता है वो शुरुआत में चार देशों का समूह था, ब्रिक इसको कहते थे, जिसमें ब्राज़ील, रसिया, इंडिया और चाइना थे। एस जो है वो साउथ अफ्रीका 2010 में इसके साथ जुड़ा, तब ये ब्रिक्स से बन गया ब्रिक्स। अब इसमें चार नए देश और जुड़ गए हैं, कौन से? ईरान, मिस्र, यूएई और इथोपिया। तो अब कुल मिला के अगर पूछा जाए तो इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी हो गई है? वो नौ हो गई है। ठीक है, बी से इसमें क्या है? ब्राज़ील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। ये बन गया ब्रिक्स। अगला देख लेते हैं। अब देखते हैं कि इसका गठन कब हुआ था। देखिए ब्रिक्स का जो गठन हुआ था वो 2006 में हुआ था। ठीक, और ब्रिक्स इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे दुनिया की 45% आबादी है, 32% भूमि क्षेत्र जो है ये ब्रिक्स जो देश हैं वो कवर अप करते हैं। जीडीपी का जो है वो 35% प्रोड्यूस करते हैं, विश्व निर्यात का 20%। इसीलिए ब्रिक्स इतना इंपॉर्टेंट बनता जा रहा है क्योंकि उसके पास 45% दुनिया की आबादी है, 32% भूमि क्षेत्र है, जीडीपी का 35%, जो विश्व की जीडीपी है उसका 35% किसके पास है? ब्रिक्स के पास है। तो और निर्यात का 20% कौन करता है? ब्रिक्स देश करते हैं। सम्मेलन की अध्यक्षता कैसे निर्धारित होती है? सम्मेलन की अध्यक्षता इनके नाम पर निर्धारित होती है, जैसे ब्रिक्स, ब्राज़ील हुआ, फिर रसिया, फिर इंडिया, फिर चाइना और फिर साउथ अफ्रीका। इस तरीके से अध्यक्षता क्रम अनुसार बदलती रहती है। ठीक, तो अगले उसमें देख लेते हैं। उसके बाद है ये देखते हैं कि जो इम्पोर्टेंट है कि 2014 में फोर्टलेजा जो ब्राज़ील में छठा BRICS समिट हुआ था उसमें न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी। न्यू डेवलपमेंट जो है वो ब्रिक्स कंट्रीज़ का बैंक है। इसके पहले अध्यक्ष कौन बने थे? के वी कामत। अब ये पूछ लिया जाता है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे? वो है शंघाई में। शंघाई कहाँ है? चीन में। चीन के शंघाई में ही एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है 2010 में दक्षिण अफ्रीका ही उसमें जुड़ा था जब वो बन गया था ब्रिक्स से ब्रिक्स। भारत ने पहली बार अध्यक्षता कब करी थी? 2012 में। 2012 में भारत ने ब्रिक्स की पहली बार अध्यक्षता करी थी, उस समय पीएम थे मनमोहन सिंह। और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं 2024 में ब्रिक्स में जो इंपॉर्टेंट है वो पॉइंट है कि ये सोलहवां BRICS समिट था। कहाँ पे हो रहा है? रूस में। रूस के कौन से शहर में? कजान में। रूस के कजान शहर में ये हो रहा है 22 से 24 अक्टूबर के बीच।
भारत की तरफ से कौन शामिल होने गया है? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गए हुए हैं भारत की तरफ से। इसकी थीम क्या थी? थीम थी इसकी न्याय संगत वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को मजबूत करना इसकी थीम थी। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है, ब्रिक्स का कहाँ पे हुआ है? कजान में, रूस के कजान में ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन हो रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिक्स समूह की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ब्रिक्स समूह की स्थापना की गई थी 2006 में। ब्रिक्स समूह की स्थापना कब की गई थी? 2006 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्रिक्स समूह का गठन ब्रिक्स के रूप में कब किया गया? पहले था ब्रिक, फिर उसका साउथ अफ्रीका उसमें आके जुड़ गया, तो वो क्या हो गया? ब्रिक्स। तो वो कब आके जुड़ा था? 2010 में। अफ्रीका 2010 में आके जुड़ा तो एक बन गया ब्रिक्स। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में है, ब्रिक्स समूह के वर्तमान में कितने सदस्य हैं? वर्तमान में कितने सदस्य हैं? नौ। वर्तमान में सदस्य हैं नौ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ स्थित है? शंघाई में। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ पे है? शंघाई में। अगला देख लेते हैं, ब्रिक्स देशों के बैंक का नाम क्या है? ब्रिक्स देशों के बैंक का नाम पूछा गया है, तो एनडीबी, ब्रिक्स बैंक, शंघाई या एडीबी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एनडीबी, न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वही है ब्रिक्स बैंक। ठीक है, तो ब्रिक्स देशों का जो बैंक है वो है एनडीबी। इसका मुख्यालय कहाँ है? शंघाई में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन पूछा गया है, पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया? ब्रिक्स का गठन तो 2006 में हो गया था, लेकिन शिखर सम्मेलन जिसमें राष्ट्र के जो सर्वोच्च होते हैं वो जाते हैं उसमें शामिल होने के लिए, तो ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? 2009 में हुआ था पहला शिखर सम्मेलन ब्रिक्स का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कितनी बार की? भारत ने कितनी बार अध्यक्षता करी? तो भारत ने कुल मिला के तीन बार अध्यक्षता करी है ब्रिक्स की। पहली बार 2012 में करी थी जब मनमोहन सिंह थे, दूसरी 2016 में करी थी, पीएम नरेंद्र मोदी उस समय थे। 2021 में कोरोना काल चल रहा था, उस समय वर्चुअल मोड में इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिक्स नेताओं ने कहाँ पर आयोजित शिखर सम्मेलन में एक नए विकास बैंक की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो विकास बैंक का नाम क्या है इनका? इनके विकास बैंक का नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक, जो हम लोगों ने पढ़ा एन डी बी। इसका मुख्यालय कहाँ पे? इसका मुख्यालय शंघाई में। कहाँ पे? शंघाई इसका मुख्यालय है। ठीक, और इसकी स्थापना पे समझौते पर हस्ताक्षर कहाँ पे हुए? फोर्टलेजा ब्राज़ील 2014 में जब छठा चल रहा था संस्करण इसका, तो वहाँ पे हस्ताक्षर हुए कि एक जो है बैंक की स्थापना की जाएगी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक ब्रिक्स को सबसे अच्छे वर्णित करता है? ब्रिक्स देशों को सबसे अच्छा क्या वर्णित करता है? पांच प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्था का समूह, पांच प्रमुख परमाणु देशों का समूह, पांच प्रमुख औद्योगिक देशों का समूह या पांच प्रमुख देशों का समूह। जो ब्रिक्स है ये पांच प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्थाओं का समूह है, इसी से बना ब्रिक्स, लेकिन वर्तमान में इतनी कितनी संख्या है, नौ हो गई है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन आपके लिए, आप बताइए कि 2010 में किस देश के शामिल होने के बाद ब्रिक का नाम बदलकर ब्रिक्स कर दिया गया? ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, रूस, साउथ अफ्रीका, ब्राज़ील या ईरान। आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में करिएगा। तो ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। ऐसे टॉपिक के लिए जुड़े रहिए करंट अफेयर में।